तो अब हम लोग आ चुके हैं अपने टॉपिक की तरफ जिसका नाम है ratio and proportion, है ना। ratio and proportion जो आज का टॉपिक है हमारा, उस पर हम बात करेंगे। तो भाई मैं पढ़ाने पे ध्यान दे रहा हूँ, कमेंट फिलहाल मैं अभी ध्यान नहीं दे रहा हूँ क्योंकि एक समय पे एक ही काम कर पाऊंगा, तो पढ़ा लूँ या फिर कमेंट कर लूँ, है ना। तो जितने भी कमेंट्स हैं मैं सबके कमेंट्स को बाद में पिक करूंगा, पहले जिन लोगों ने मुझसे पढ़ा हुआ है उनको भी काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। आज क्वेश्चन थोड़े से घुमा फिरा के लेकर आया हूँ, ठीक है, मजा आएगा। Ratio and proportion, ratio and proportion का मतलब होता है, रेशियो मतलब होता है सर अनुपात, और प्रोपोर्शन का मतलब होता है समानुपात, ठीक है। पढ़ाने पे फोकस कर रहा हूं अभी, मैं बात नहीं कर पाऊंगा बच्चे। अनुपात, अनु जैसे सब लोग जानते हैं, अनु जो शब्द लिया गया है वो मतलब होता है छोटा, पात मतलब होता है भाग, पात बेसिकली पार्ट से बना है ना, छोटा भाग। तो मैंने क्या कहा, रेशियो का मतलब हुआ किसी भी संख्या का सबसे छोटा भाग जिसको हम तब्दील करेंगे। तो मैंने क्या कहा, कोई दो संख्याएं हैं हमारे पास, एक संख्या चार एक संख्या आठ है, तो इनका सबसे छोटा भाग क्या हो सकता है? तो मैंने कहा फोर वन जा फोर टू जा, तो दिस इज कॉल्ड रेशियो, ठीक है। तो रेशियो मैंने क्या कहा कि दो संख्याओं का ही निकलेगा, अकेली संख्याओं का तो कोई रेशियो होता नहीं है। दो संख्याओं में मैंने क्या कहा, सबसे छोटा भाग, दैट इज कॉल्ड रेशियो, कि अनुपात, अनु मतलब छोटा, पात मतलब भाग। तो मैंने क्या कहा, जैसे चार और एक आठ संख्या है तो इनके बीच का सबसे छोटा अंतर चार ही कम चार, चार दूनी आठ। This point is clear. Pipe and cistern इसके बाद होगा, ठीक। अब इसी को थोड़ा सा और अलग नजरिए से देखते हैं, अलग नजरिए से देखते हैं कि रेशियो का एक मतलब और भी होता है। रेशियो का दूसरा नाम क्या होता है, दूसरा नाम क्या होता है, कंपैरिजन। रेशियो का दूसरा नाम कंपैरिजन भी होता है। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, रेशियो को अगर डिनोट करना होता है तो हम लिखते हैं quantity first upon quantity second, ऐसे हम लोग लिख देते हैं कि कोई भी दो संख्या है उसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं। डन। अब यहां पर एक दूसरी बात आती है कि सर वाकई में हमें रेशियो पढ़ने की जरूरत क्यों है, क्या जरूरत है हमें रेशियो पढ़ने की? अगर हम रेशियो ना पढ़े तो क्या हमारा सवाल नहीं बनेगा? बनेगा। क्यों बनेगा? देखिए, आपने अभी परसेंटेज पढ़ा, तो मैंने क्या कहा कि जो परसेंटेज है, परसेंटेज को भी हम कहीं ना कहीं किसमें कन्वर्ट करते हैं, फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं, है ना। परसेंटेज को हमने फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया, आपने सीखा था। उसी फ्रैक्शन को ही हम रेशियो में भी कन्वर्ट कर देते हैं और उसी रेशियो को हम वापस से डेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हैं और उसी डेसिमल को वापस हम परसेंटेज में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये एक साइकिल चल रही है, इसलिए ये टॉपिक समझने जरूरी है। उदाहरण के लिए कोई परसेंटेज फॉर्म ली मैंने, मान लीजिए मैंने कोई परसेंटेज फॉर्म ले ली, मैंने कहा ट्वेंटी परसेंट, तो इसकी फ्रैक्शन फॉर्म कितनी हो गई बच्चे, बराबर है, हाउस दैट, ठीक है। वन बाई फाइव को रेशियो में क्या लिखेंगे, वन रेशियो फाइव, बताया था मैंने फर्स्ट अपॉन सेकंड, ये देखिए। अब इसको डेसिमल में क्या लिखेंगे, वन बाई फाइव को डेसिमल में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे बताइए, वन बाई फाइव को डेसिमल में लिखना है तो पॉइंट टू है ना, और पॉइंट टू को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ट्वेंटी परसेंट। तो साइकिल समझ रहे हो, साइकिल समझ में आ रही है ना। तो इसीलिए रेशियो को पढ़ना जरूरी है, अगर रेशियो नहीं पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं परसेंटेज भी अधूरा रह जाएगा। तो परसेंटेज पूरी अर्थमेटिक की जान है, लेकिन अर्थमेटिक की शान जो है वो ratio and proportion है, इसलिए रेशियो पढ़ना जरूरी है कि ट्वेंटी परसेंट जो है वो वन बाई फाइव है, इसको मैंने ये लिखा, इसी चीज को ये लिख सकता हूं, बाद में इसको ऐसे भी लिख सकता हूं। तो हम इस टॉपिक को इसलिए पढ़ रहे हैं, जैसी जरूरत वैसे हम लोग करते हुए चले जाएंगे। सही है मेरे भाई, समझ आ गई ये थ्योरी। अब इसमें क्वेश्चंस कैसे आते हैं, चलिए क्वेश्चंस पे नजर डालते हैं कि क्वेश्चंस कैसे आते हैं। परसेंटेज, इस पर क्वेश्चंस कैसे आते हैं, एक बार मैं क्वेश्चन दिखा देता हूं आपको। हाँ जी, तो बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया सबको, एक बार हाँ या ना बताओ। ठीक है, क्वेश्चन कैसे आते हैं, सपोज कीजिए परसेंटेज तो आप पढ़ ही चुके हो, ये सवाल है मेरे पास, सिक्सटी परसेंट ऑफ एक्स बराबर तीन बाई चार वाई, तो पूछ रहा है कि what is the ratio of X ratio Y. अब परसेंटेज का सवाल है लेकिन कहीं ना कहीं रेशियो से कनेक्टेड है। परसेंटेज अगर पढ़ा है रेशियो नहीं पढ़ा है तो दोनों अधूरे हैं। ठीक है, इस ये, ये सेम वही कॉन्सेप्ट है। आप ऐसे समझो शिव और शक्ति दोनों एक ही है लेकिन नाम अलग अलग है। सेम अपना भी यही, यही ये काम है, परसेंटेज रेशियो दोनों एक ही है, बस इनके नाम अलग अलग है, तो इसलिए दोनों को हमें पढ़ना जरूरी है। इसलिए मैंने आपने देखा होगा रेशियो में सबसे पहले लेके आए पाइप एंड सिस्टम से भी पहले, क्योंकि ये टॉपिक अगर आप पढ़ लोगे तो अर्थमेटिक आपका फिफ्टी परसेंट कवर हो जाएगा। अब देखिए sixty percent of X, sixty percent of X बराबर तीन बाई चार ऑफ वाई, तो सिक्सटी परसेंट का मतलब क्या होता है, आपने सीधा सीधा बोला कुछ नहीं होता सर, सिक्सटी बाई हंड्रेड एक्स तीन बाई चार वाई, सी जीरो दो तिया छह, दो पंजे दस, तीन से आपने तीन काट दिया तो वन अपॉन फाइव एक्स One upon four y, y को नीचे घसीट दो, इधर आ जाएगा, फाइव को उधर फेंक दो, तो ये आ गया हमारे पास। इसी चीज को हम लिख सकते हैं पांच अनुपात चार। आया नहीं आया समझ? बोलिए सर। पाइप एंड सिस्टम इसके बाद कराऊंगा। तो परसेंटेज मैंने क्या कहा, ये आप चीज आपने पढ़ रखी थी सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी परसेंट को ये लिखा अपॉन एक्स दिस। तो पहला सवाल समझ आया। पहला सवाल बेसिकली कुछ था नहीं है, नॉर्मल क्वेश्चन था कि सिक्सटी परसेंट का मतलब थ्री बाई फाइव एक्स। तो मैंने क्या कहा, तीन बाई चार वाई आपस में इक्वल है, तो मैंने इसको सॉल्व करा, तीन से तीन कटा, वन बाई फाइव बराबर one by four, x upon y आ गया। और अगर ये चीज लिखी हुई तो उसको रेशियो बना ही सकते हैं हम लोग। डन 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 डन, ठीक है। एक और सवाल देखिए, ten percent of x equal twenty percent of y, find x ratio. भाई आपको करना है और कमेंट सेक्शन में जवाब देना है। उम्मीद करूंगा सारे लोग इसका आंसर करेंगे, ठीक है। एक बार सेशन को शेयर कर दो बेटा। हाँ जी, हो गया, नॉर्मल था, बहुत बढ़िया। अब देखिए ten percent of x, ten percent of x का मतलब हो गया कि ten percent of x this is equal to twenty percent of y. तो ये और ये इससे कटा, जीरो से जीरो कटा, तो आपने क्या कहा, एक्स अपॉन वाई, एक्स के बराबर में दो, वाई के बराबर में, इसी चीज को लिख सकता हूं टू रेशियो वन। तो ये समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? पहले तो ये बताओ कि रेशियो कुछ है ही नहीं सर, मतलब परसेंटेज का ही दूसरा नाम है, मैंने आपसे बोला भी था। वन मोर, एक और थोड़ा सा और घुमा दिया, twenty percent of P plus Q, fifty percent of P minus Q, then what is find P ratio Q? Yes come on, find P ratio Q, जल्दी से बनाइए, शाबाश। जिनको समझ में आ रहा है वो कमेंट सेक्शन पे जवाब देते रहिएगा। और एक एक शेयर यार सब लोग कर दो अपने अपने फेसबुक पर, ताकि मैक्सिमम लोग फिर से वापस आ जाएं जो लोग बीच में क्लासेस की वजह से आ नहीं पाए। देखिए ट्वेंटी परसेंट ऐसी तो लिखेंगे, आपने कहा P plus Q, fifty percent को ऐसे ही लिखा जाएगा। ये देखिए हाउस दैट। अब आप क्या करेंगे, सेम इसे काट देंगे, सेम इस संख्या को काट दो, जीरो से जीरो काट, जीरो से जीरो, अंदर मल्टीप्लाई किया दो पी प्लस दो क्यू, अंदर किया पांच पी माइनस पांच क्यू। वही प्रोसेस है, बस थोड़ा सा घुमा दिया। क्यू को यहां ले आओ, पांच और दो सात क्यू, यहां फेंक दो, पांच में से दो गया तीन पी।
अब रेशियो बनाना है तो आप ये कहोगे थ्री पी बराबर ऐसा गिवन है, हमें पी और क्यू निकालना है, तो पी के सामने कितना है, सेवन है, पी के सामने सेवन है और क्यू के सामने तीन है। भैया पी के सामने सेवन है, क्यू के सामने तीन है, तो सात तीन। जिन जिनको रेशियो पढ़ने में मजा आ रहा है, जिनको समझ में आ रहा है, रोज सात बजे आना है और अपने बेसिक कॉन्सेप्ट्स को सीखना है, ठीक है। Thumbs up, thumbs up, thumbs up. बहुत इजी क्वेश्चन था। तो तीन कॉन्सेप्ट्स मैंने आपको सिखाए जो कि परसेंटेज के थे, with the help of ratio के साथ हमने किए। पहला सवाल ये गिवन है तो एक्स और वाई कैसे निकलेगा, क्लियर हो गया। दूसरा मैंने कहा अगर ऐसे गिवन है तो एक्स वाई कैसे निकलेगा, वो भी समझ आ गया, ठीक है। तीसरा मैंने कहा अगर ऐसे गिवन है तो एक्स और वाई, पी और क्यू कैसे निकलेगा, वो भी समझ में आ गया। Done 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 done. जितने लोगों को समझ आ गया वो कमेंट सेक्शन पर एक ही लाइन लिखिए, यस सर समझ में तीनों सवाल आ गए। बेटा रॉयल ट्रेंड, बेटा पाइप एंड सिस्टम का जो वीडियो है वो अभी नहीं अपलोड किया है, अपलोड होगा, डिलीट नहीं किया गया है वो, ठीक है, वो होगा, चिंता मत करो, सही है। चलो अब आती है अगले सवाल की तरफ। आपने कई बार रेशियो को, जैसे मैंने आपको रेशियो पढ़ाया तो मैं रेशियो में एक बात और बताना भूल गया आपको। क्या रेशियो मैंने आपसे क्या बोला कि रेशियो की डेफिनेशन होती है कि ए अपॉन बी है, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, है ना, सही है। मैंने कहा कि when two ratio are equal, when two ratio are equal, जब दो रेशियो बराबर हो जाते हैं, they are called, they are called proportional, proportion basically, they are called proportional. मतलब इसको मैंने हिंदी में नाम दिया था समानुपात। जब दो रेशियो बराबर हो जाते हैं तो वो समानुपात कहलाते हैं। इस ट्रेंड को ऐसे पकड़ना है कि दो रेशियो, एक पहला रेशियो बराबर दूसरा रेशियो, ये बराबर है, ये चीज कि पहला रेशियो ए अपॉन बी, दूसरा रेशियो सी अपॉन डी बराबर है। इसका मतलब क्या हुआ, इसको ऐसे लिखा जाता है कि ए अनुपात बी बराबर के लिए ये चार बिंदु को डिनोट किया जाता है कि प्रोपोर्शनेट है। ध्यान रखना ये कहीं पर चार बिंदु दिखाई दे तो इसका मतलब इक्वल, ये चीज इसको ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है।
This is called proportional. A B C D अगर दो रेशियो बराबर है प्रोपोर्शनल, इसको कहा जाता है फर्स्ट प्रोपोर्शनल, जो आप पढ़ते हैं ना, अभी पढ़ेंगे आगे पढ़ाऊंगा मैं, फर्स्ट प्रोपोर्शनल, ठीक है। इसको बोलते हैं सेकंड प्रोपोर्शनल, इसको बोलते हैं थर्ड प्रोपोर्शनल और इसको बोलते हैं फोर्थ प्रोपोर्शनल, ठीक। अभी पढ़ाऊंगा आगे कॉन्सेप्ट। इतनी बात समझ आ गई कि जब दो रेशियो बराबर होते हैं तो दे आर कॉल्ड प्रोपोर्शनल। इसी पर साथियों मैंने सवाल दिया है, सवाल क्या दिया है देखिए, ये रहा कि three by four ratio one by two और ये चार बिंदी मैंने लगा दी, ट्वेंटी सेवन ए, और इसको मैंने एक्स कर दिया। तो मैं आपसे पूछ रहा हूं find the value of x. ये सवाल रेलवे वगैरह में मैंने बहुत देखा है, वहीं से मैंने उठाया है ये सवाल। ये सवाल मैंने रेलवे में बहुत देखा है यार, आ जाता है कई बार एग्जाम में। हम्म, रेलवे में बहुत देखा है मैंने। एनी आंसर हो गया? अब मैंने क्या कहा, प्रोपोर्शनल है तो क्या करेंगे, देखिए कुछ नहीं करना है, सिंपल सी बात है। इसका मतलब ये हुआ तीन बाई चार ratio one by two is equal to सत्ताईस ए, यही तो मतलब हुआ। हाउस दैट? इसका मतलब क्या हुआ, तीन बाई चार ये। और अगर मैंने कहा ये भी, इसको भी मैं क्या लिख सकता हूं, देखिए ए रेशियो बी को आपने क्या लिखा, ए अपॉन बी, तो मैंने कहा तीन बाई चार अपॉन वन बाई टू, ये इधर चला जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा, तो या टू से टू काट लो। ये समझ आया? देखो भैया हमने क्या कहा, मैंने ये कहा साथियों कि ए रेशियो बी को हमने ये लिखा, तो मैंने कहा three ratio four one upon two को क्या लिखूंगा कि three by four one by two, ये तो लिखूंगा। तो मैंने कहा टू से टू काट लो, नीचे से नीचे काट लिया, थ्री बाई टू। तो सीधा सीधा इन दोनों को क्या लिखूंगा, सिर्फ कर दे रहा हूं, इसको लिखा सीधा सीधा शॉर्टकट में थ्री बाई टू। अब आसान हो गया, थ्री से मैंने काटा नौ बार, नौ दूनी अट्ठारह, तो एक्स बराबर तो यदि ये सवाल आपके किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आ जाए तो आज के बाद कंफ्यूज नहीं होना है सर। सवाल कैसा लगा आपको बताइएगा जरूर। ये समझ में आया ना, ये चीज समझ में आ गई? ये चार बिंदी लगी हुई, इसका मतलब थ्री बाई फोर। पहले इसको मैंने क्या कहा, वही वाले कॉन्सेप्ट से ए रेशियो बी मतलब ए अपॉन बी, चार बिंदी मतलब बराबर, तो दिस अपॉन दिस तो लिख ही सकते हैं। अब मैंने कहा टू से टू काट लिया, ये पूरा कट ही गया, तो three by two upon one, three by two ही आएगा, और ये कर दिया, सॉल्व कर दिया। ये वाला क्वेश्चन समझ में आया तो एक बार कमेंट सेक्शन में जवाब लिखिए सर, डन। चलिए अब आता है balancing concept. Now we have the ratio का सबसे ज्यादा यूज होने वाला concept, ratio balancing concept. Ratio balancing concept पे काफी सवाल बनते हैं, इवन जब आप डीआई वगैरह भी पढ़ोगे तो वहां पे भी सवाल बनता है। रेशियो बैलेंसिंग कॉन्सेप्ट्स किसको कहते हैं? What is the ratio balancing concepts, क्या होता है? ठीक है, रेशियो बैलेंसिंग कॉन्सेप्ट्स का मतलब है कि रेशियो को बैलेंस करना है। क्यों बैलेंस करना है? देखिए, ए अनुपात बी दो तीन, बी अनुपात सी दो तीन, ऐसे कहीं पे लिखा हुआ है। हम ये बोलते हैं कि रेशियो जो होना चाहिए वो बराबर होना चाहिए। बराबर मतलब कि अगर आप कह रहे हो कि यहां पर आपने क्या कहा, ए और बी दो और तीन, और आपको ए बी सी निकालना है, तो आप एक तरीका लिखोगे कि ए बी और सी मुझे निकालना है। तो मैंने कहा ए और बी इसके अकॉर्डिंग दो अनुपात तीन है, और इसके अकॉर्डिंग अगर देखूं बी और सी ये दो अनुपात तीन है। ध्यान से देखो, मैंने ये कहा सर कि मुझे ए बी सी निकालना है, तो मैंने कहा पहले ए और बी कितना गिवन है इसके अकॉर्डिंग, फिर बी और सी कितना गिवन है इसके अकॉर्डिंग। तो हमने कहा ये जो बी है ये अलग अलग वैल्यूज नहीं होनी चाहिए, इस बी की वैल्यू बराबर होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि आपको ए बी सी निकालना है ना पूरा, आपको क्या निकालना है भाई, ए बी और सी। पहले आपने कहा दो है ये तीन है, फिर आपने अगले स्टेप में कहा सर ये दो है और ये तीन होगा। तो मैं वही तो आपसे कह रहा हूं कि ये बेसिकली अलग अलग क्यों, तो इसको बराबर करने के लिए क्या करा जाएगा बताओ, इसको बराबर करना है, यहां मल्टीप्लाई दो से और यहां मल्टीप्लाई तीन से, तो ये हो गया दो दूनी चार, दो तिया छह, तीन दूनी छह, तीन दूनी छह, तीन तिया नौ। This is called ratio balancing concept.
डन। रेशियो को बैलेंस करना है और कुछ भी नहीं, ठीक है। बैलेंस कैसे करना है वो समझ आ गया। अब जैसे मैंने पहला सवाल आपके सामने रखा, तीन चार पाँच छः ए बी सी, ट्राई करेंगे, नहीं होगा मैं बताऊंगा। जो बी होगा, जो मतलब जो भी कॉमन होगा उसको बैलेंस करना है, है ना। कॉमन बी भी हो सकता है, कॉमन सी भी हो सकता है, वो जो भी बैलेंस होगा। हो गया। आइए सेम वही कॉन्सेप्ट्स लगाएंगे। आपने कहा ए सी निकालना है, ए और बी कितना है, आपने कहा तीन और चार, बी और सी कितना है, तो आपने कहा सर ये बी जो है ना ये गड़बड़ कर रहा है, ये बी बराबर होना चाहिए, ये बी बेसिकली बराबर होना चाहिए। तो यानी यहां मल्टीप्लाई फाइव से और यहां मल्टीप्लाई फोर से, तो यहां फाइव से किया तो पांच तिया पंद्रह, पांच से इस पूरे को किया पांच चौको बीस, चार पंजे बीस, चार छंग चौबीस। How's that? अभी टफ सवाल भी दूंगा, इसको इजी मत समझ लेना, ठीक है। एक और ए और बी, अभी चार बिंदी है, इसका मतलब बराबर बी सी बराबर ए बी सी। जल्दी से बनाएंगे, बहुत जल्दी। ए बी और बी सी और सी, अभी डी वाले भी आएंगे, जल्दी बनाओ। हो गया। आओ क्या करेंगे, same A B C, A B कितना है एक अनुपात दो, बी सी कितना है सात अनुपात नौ। क्या करना है भैया, बी को बैलेंस कर लो। बी को कैसे बैलेंस करोगे, देन मल्टीप्लाइड बाई सात मल्टीप्लाइड बाई दो, तो सात ही कम सात, सात दूनी चौदह, टू से मल्टीप्लाई अट्ठारह। How's that? डन। कितने लोग हैं जिनको ये पूरा कॉन्सेप्ट समझ आ गया? जिनको आगे एक बार जल्दी से बोली, ये बेसिक कॉन्सेप्ट था। अगर कमेंट्स में एक बार वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना कि हाँ सर ये वाला कॉन्सेप्ट क्लियर है। जल्दी से बोलिए फटाफट से साथियों कि ये वाला कॉन्सेप्ट मेरा क्लियर है। परफेक्ट। अब थोड़ा सा घुमा दिया मैंने, A plus B, B plus C, C plus A वो निकालना है, और ए बी सी निकाल के आगे का प्रोसेस है। जिन्होंने मुझसे पहले पढ़ा हुआ उनको रिवीजन अच्छा हो रहा है।
वो और बताओ। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर भी वही काम करना है जो पीछे किया। रेशियो में हम क्या बोलते हैं, पहले हम एबीसी निकालते हैं। तो ए बी कितना है सात अनुपात नौ, बी सी कितना है तीन अनुपात ग्यारह। मैंने कहा सर बैलेंस करना है, ये नौ है क्या, यानी यहाँ सिर्फ केवल तीन से कर दो, क्योंकि ये नौ ये तीन, तीन से कर दो तो ये हो जाएगा सात नौ ग्यारह तीन तैंतीस। तो ये हमको जो मिले वो ए की वैल्यू मिली, ये बी की वैल्यू मिली और ये सी की मिली। जो ए की वैल्यू है वो सात है, तो हम क्या कहेंगे, ए की वैल्यू सात है, बी की वैल्यू नौ है, सी की वैल्यू थर्टी थ्री है। मैं वैल्यू बोल दिया क्योंकि हमें अल्टीमेटली निकालना तो रेशियो ही है। अब हम इसकी जगह पर वो रख देंगे। देखिए कैसे रखेंगे, आपने क्या कहा ए प्लस बी सात और नौ सोलह रेशियो, बी प्लस सी नौ और तीन बारह forty two, C plus A सात और तीन दस चालीस, सात और तीन दस है ना, हाँ ठीक है। This point is clear और नॉट? ये काम आपने नॉर्मल अभी किया ही था जो हम लोग पिछले करते आ रहे थे। ए की वैल्यू आ गई, ये बी की आ गई, ये सी की। तो उसने बोला ए प्लस बी, तो मैंने कहा नौ और सात सोलह, बी प्लस सी नौ और thirty three forty two, C plus A this. Now किससे डिवाइड करेंगे, टू से, टू एट जा टू टू जा टू वन जा टू से फर्दर डिवाइड है, ये देखिए तो आठ इक्कीस बीस मेरा आंसर हो गया। डन, कमेंट फास्ट। आपको रेगुलर रहना है, रेगुलर बच्चे अगर आप आते रहेंगे, लाइव आते रहेंगे तो रेगुलर क्लास आपकी होगी, चिंता मत करो, ठीक है। अब इसी को थोड़ा सा ट्विस्ट कर देता हूं, चलिए थोड़ा सा मैंने इसको लैंग्वेज से घुमा दिया। अभी तो हम लोग बात नॉर्मल कर रहे थे। Now see find P ratio R, थोड़ा सा घुमा दिया। पी एक्सीड बाय, अगर इंग्लिश में कंफर्टेबल नहीं हो तो हिंदी में पढ़ो। थोड़ा सा मैंने क्या किया, जो काम कर रहे थे एग्जामिनर यही काम करता है, इसी को लैंग्वेज में लिख देता है। देखिए यही काम लैंग्वेज में लिखता है और कह देगा कि एक नंबर का सवाल है। P exceed Q by forty percent, इसका मतलब है पी को कंपेयर क्यू से किया जा रहा है, पी क्यू से चालीस परसेंट अधिक है। क्यू अगर सौ है तो पी बेसिकली एक सौ चालीस है, तो पी और क्यू का रेशियो ये देखिए परसेंटेज में तो पढ़ा था आपने, Q less than by R, Q और R less than by ये 100 है तो ये 80 हो जाएगा, तो 20 से 4 और 20 से 5। इतना करने के बाद आपको इसको बैलेंस करना था। देखिए तो आपने कहा P और Q, that is P और Q 7 और 5। फिर आपने क्या कहा Q और R 4 5। वही वाली बात है, P Q R निकालना है मुझे, P Q 7 5 4 5। अब बैलेंस कर दो भाई, इसको बैलेंस कैसे किया जाएगा, ऊपर वाले को 4 से, नीचे वाले को 5 से। 4 से किया 28, 4 पंजे 20, 5 पंजे 25। तो सवाल ने पूछा P और R, ये देखिए तो rbi वगैरह के पेपर में एक सवाल बन सकता है यहाँ से। नहीं समझ में आया तो पूछिए सर, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने परसेंटेज की फॉर्म में लिखा हुआ था कि P exceed by Q इतना परसेंट, तो मैंने उस लाइन को लिख दिया यहाँ पे भाई, ये देखो ठीक है, Q को लिखा हुआ था लिख दिया, P Q Q R मिल गया, देन उसके बाद जो प्रोसेस आप करते ही हो। गॉट इट? बोलिए बच्चे फटाफट से। ठीक है, वन मोर, आइए एक और सवाल है आपके पास में, अच्छा सवाल है, थोड़ा सा घुमा फिरा के, मैंने कहा ना आज क्वेश्चंस बहुत घुमा फिरा के लेके आया हूं प्रैक्टिस करने के लिए, एक टॉपिक पर ही ज्यादा से ज्यादा सवाल है। P one upon three Q, Q one upon two R, P Q R किसके बराबर होगा? थोड़ा सा घुमा के पूछा है। इतना टाइम ले रहे हो क्या? देखिए आपने बोला P is equal to इतना है, तो मैं क्या कह सकता हूं, P बराबर वन अपॉन थ्री क्यू है, तो इस 3 को यहां ले आओ, तो आप ऐसे भी तो बोल सकते हो कि थ्री पी बराबर वन क्यू। इसका मतलब है P के सामने और Q के सामने, P के सामने 1 है, Q के सामने 3 है, तो 1 अनुपात 3 हो गया। बहुत बढ़िया। फिर आपने कहा Q, इसको यहां ले आओ, टू क्यू बराबर वन आर, तो आपने क्या कहा Q ratio R, Q के सामने 1 है, R के सामने 2 है। डन।
Done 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 done. अब देखिए हमने क्या कहा, आपने कहा पी क्यू आर बनाइए, पी क्यू आर। तो कैसे बनाएंगे, एक अनुपात तीन, एक अनुपात दो, तो नीचे वाले को केवल तीन से मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा एक, तीन और छह। बोलिए सर, इस तरह के घुमावदार क्वेश्चंस अगर एग्जाम में बने तो कर लोगे? हम्म, हाउस दैट? कुछ था नहीं इस पे, मतलब अगर मैं आपको पर्सनली बताऊं। डन। चलिए अब चार में आ गया, रेशियो में चार आ गया, A B C D. D वाला कैसे करेंगे, पहले डी वाले का एक एग्जांपल देता हूं, फिर डी वाले पे भी आएंगे। अब आते चार वाले कैसे करेंगे। चार वाला, चार वाला ऐसा करेंगे, देखो मैंने कहा ए अनुपात बी एक दो, बी अनुपात सी तीन चार, सी अनुपात डी पांच और छह, ये हमें गिवन है। तो हमें क्या निकालना है, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी। तो आपने कहा एक और दो, बी सी कितना है तीन चार, सी डी कितना है पांच और छह। अब यहां देखिए, यहां मामला फंसेगा। You are getting my point. A और बी, बी और सी, सी और डी। अब मामला फंस रहा है बड़ा तकड़े लेवल पे कि चार वाला कैसे करें। तो चार वाले को मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, शॉर्ट बनाने के लिए पहले तीन निकाल लो, तीन निकाल लोगे ज्यादा इजी होता है, फिर चौथा करना, क्योंकि तीन आपने सीखा हुआ है, तीन और दो, तो ऊपर तीन से कर दो, नीचे दो से कर दो, तो तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, टू फोर जा एट। डन। ये देखो ये आ गया समझ में, तीन वाला तो सबको समझ में आ गया था। तो आपने क्या कहा, ए बी सी और डी और लिखना है। तो ए बी सी मतलब ये तीन है, ये छह है और ये आठ है, और यहां से आपने कहा ये पांच है और ये छह है। अब स्टेप आपसे आसान कि भाई आपने क्या कहा, एक दो तीन चार, ये बैलेंस करना हम सीख चुके हैं ऑलरेडी, तीन से किया, दो से किया, ये उसके बाद स्टेप अगला है ए बी सी डी पूरा निकालना है पांच छह। अब आप क्या करोगे, यहां मल्टीप्लाई पांच से, यहां मल्टीप्लाई आठ से, पांच से किया पंद्रह, पांच छक्का तीस, फाइव एट जा फोर्टी, सिक्स एट जा फोर्टी एट। एनी वन कंफ्यूजन है तो पूछिए। Done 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 done, comment fast. कोई कंफ्यूजन है तो पूछिए सर कि ये कंफ्यूजन हमारा दूर हो गया कि पंद्रह तीस चालीस अड़तालीस हमने कैसे लिखा, कहाँ लिखा। डन। क्या कहा मैंने, इसको पहले एक साथ ले लिया, ये देखिए, तो इसको एक साथ लेके ये आ गया, फिर उसको मैंने क्या कहा, उसके नीचे उतार दिया, इसको और इसको बैलेंस करना है बस, इजी वन। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, इसी पर मैंने थोड़ा सा अच्छा कॉन्सेप्ट दिया है फ्रैक्शन की फॉर्म में। आइए बनाओ बनाओ शाबाश, हो गया। थोड़ा सा टाइम लग रहा होगा है ना, कोई बात नहीं। आओ देखिए क्या करेंगे, सिंपल सी चीज है। पहले आप इसको बैलेंस करो नॉर्मल। आपने कहा ए अनुपात बी कितना है, इसको देखिए one upon fourteen, one upon seven, तो यहाँ टू से कर लें तो ये नीचे वाले बैलेंस हो गए, तो ये आ गया वन रेशियो टू। फिर मैंने कहा बी अनुपात सी करो, ये ऑलरेडी बैलेंस है पाँच पाँच, दो अनुपात एक, पाँच पाँच बैलेंस तो है। डी अनुपात सी, ये दस है ये पाँच, यहाँ दो से कर दो, फोर टू जा एट। ये वाला स्टेटमेंट समझ आया कि नहीं आया? बस मुझे पहले तो यही जानना है, बाकी तो बात की बात है कि हाँ सर ये वाला स्टेटमेंट समझ में आ गया, ये वाला पॉइंट हमारा क्लियर है सर, इसमें कोई दिक्कत परेशानी है तो प्लीज अभी पूछिए आप लोग, अगर है तो पूछिए, नहीं है तो बात की बात ही खत्म हो गई। यहां तक कोई कॉन्सेप्ट किसी का दिमाग में कंफ्यूज कर रहा है एवरीवन? ठीक है, यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं है। अब यहां तक कंफ्यूजन नहीं है तो फिर अगले स्टेप में आंसर है बस। तो मैंने कहा ए बी सी, तो ए और बी, बी और सी है ना, बी और सी, तो ये ऑलरेडी बैलेंस ही, तो वन टू वन, सी और डी, तो सी बेसिकली आठ है और डी बेसिकली तीन है, सी ये रहा और ये डी है, तो मैंने आठ तीन, तो यानी ऊपर वाले को आठ से करना है ना, ऊपर वाले को आठ से करना है तो ये हो गया आठ, आठ दूनी सोलह, आठ ही कम आठ, और ये आंसर हो गया। कैसा लगा क्वेश्चन? आठ सोलह आठ तीन, गॉट इट, परफेक्ट। समझ में आ गया ना, कोई कंफ्यूजन तो नहीं कि बैलेंसिंग करने में अब कोई दिक्कत आज के बाद नहीं आनी चाहिए कि ए रेशियो बी गिवन है वन बाई वन बाई, तो आपने कहा ए रेशियो बी को सिंपल फॉर्मेट में लिया है, बी रेशियो सी को सिंपल फॉर्मेट में लिया है, डी रेशियो सी को सिंपल। अब मैंने कहा ए बी सी वही अपना कॉमन फॉर्मेट लगा के ए बी सी इक्वल है सी और डी, ये देखिए सर।
गॉट इट? एक बार थम्स अप कीजिए फटाफट से सारे बच्चे कि सर समझ में आ गया। डन डन डन, ठीक है। अब इसी का थोड़ा सा लेवल इंक्रीज करता हूं। ये लीजिए क्वेश्चन मैंने आपके सामने रख दिया, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन मैंने आपके सामने रख दिया कि A upon B two by three है, ठीक है, कॉमा बी अपॉन सी, ये बेसिकली तीन गिवन है, सी अपॉन डी बेसिकली दो अपॉन पांच है, और डी अपॉन ई, अब हमने ई तक ले लिया, लो दो अपॉन तीन है। तो फाइंड क्या निकालना है बताओ, क्या निकालना पसंद करो, जो मर्जी वो निकाल लो। Find A B C D, जो मर्जी वो निकालना चाहो, उसके बाद तो फिर कुछ भी निकाल सकते हो, ठीक है। चार पांच निकालने, तो कैसे करेंगे, देखिए फंडा बड़ा आसान है। आपने कहा A upon B, B upon C, तो सबसे पहले ए अपॉन बी लिखो, तो ए अपॉन बी दो अनुपात तीन, B upon C three ratio, इसको नीचे क्या कर लेंगे वन मान लेते हैं, C ratio D two ratio पांच, डी रेशियो ई, ये देखिए डन। यहां तक का स्टेटमेंट क्लियर है? हाँ शिल्पा, हो जाएगा आपका, कंप्लीट हो जाएगा। ए रेशियो बी बराबर दो तीन, बी सी बराबर तीन एक, सी डी बराबर तीन एक, मतलब क्योंकि ऑलरेडी केवल तीन था तो अपॉन में एक मान सकते हैं। अब वही काम करना है जो पीछे कर रहे थे। डी देखिए ए बराबर है दो और तीन, बी सी बराबर है तीन और एक, तो बेसिकली ये वन हो जाएगा, डायरेक्टली बैलेंस, ठीक है। अब मैंने कहा सी और डी, ये दो है और ये पांच है, तो दो पांच है मतलब यहां दो से मल्टीप्लाई कर लो ऊपर वाले को, ठीक है। और डी और ई, डी और ई दो अनुपात तीन है। अब देखो क्या कर रहा हूं, तो डायरेक्टली कर रहा हूं, बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। देखो ये तो सही हो गया था हमारा, यहां टू से कर दो, तो टू से किया ये फोर, दो तीन छह और ये दो, तो ये वाला स्टेटमेंट भी हट जाएगा, तो यहां आ जाएगा पांच, और फिर ये दो है और ये फिर पांच है, तो फिर दो से कर दो और यहां पांच से कर दो, तो दो से किया आठ, छह दूनी बारह, दो दूनी चार, दो पंजे दस, पांच तिया पंद्रह, आठ बारह चार दस पंद्रह, डन। तो ऐसे कुछ भी क्वेश्चन बन जाए, अब इसी में मैं कुछ भी पूछ सकता था, मेरे मन में जो आ रहा मैं पूछ सकता था। मैं आपको पूछ सकता था बताइए A upon B, B upon C, डी अपॉन ई, मैं कुछ भी पूछ सकता हूं फिर जो मेरा मन करे। तो बस बेसिक्स पता होने जरूरी है। तीन कैसे निकालने, चार कैसे निकालने, मैक्सिमम पांच भी निकालने, तो भी आई होप कि अब बैलेंसिंग करने में कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। तो एक बार सारे बच्चे वीडियो को लाइक कर दें और मुझे बस इतना बता दें कि सर बैलेंसिंग समझ में आ गया। एक बार सारे done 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 कर दें, ये बैलेंसिंग समझ में आ गया, सही है, ठीक है। क्या कहा मैंने, ए और बी की वैल्यू गिवन थी, बी और सी की वैल्यू गिवन थी, तो इस तरीके से ये देखिए। तो आपने क्या कहा, बैलेंस किया पहले ए बी सी, ये ऑलरेडी बैलेंस था तो दो तीन चार, फिर इसको बैलेंस किया यहाँ दो से मल्टीप्लाई, तो चार छः दो पाँच हो गया था। फिर मैंने कहा इसको कर दिया तो दो और पांच, ये पूरा। बहुत बढ़िया। अब एक सवाल देखिए, मजेदार सवाल है, ये देखिए सवाल बहुत अच्छा है, अच्छा सवाल है, मतलब A plus B minus C, सवाल ने पूछा है आपसे A plus B minus C ratio B plus C minus A ratio C plus A minus B, इसकी वैल्यू चार है, इसकी वैल्यू पांच है, इसकी वैल्यू छह है, तो बताइए इसकी वैल्यू क्या होगी। चलो करो, ट्राई करो, उम्मीद करता हूं कि आंसर आएगा। अगर सीख, देखो सीख गए तो आंसर है, नहीं सीखे तो नहीं आंसर है। बहुत बढ़िया, तीन सात चार, आ जाओ। देखो क्या करना है, इसमें कुछ नहीं करना है। आप एक बेसिक कॉन्सेप्ट्स अपने दिमाग में रखिए, एक बेसिक कॉन्सेप्ट्स, बेसिक कॉन्सेप्ट्स अपने दिमाग में रखिए। आपने क्या कहा कि a plus B minus C ये चार है मान लेते हैं, b plus C minus A हमने कहा हमने कहा c plus A minus B, हमने कहा छह। अगर बच्चे मैं इन सबको जोड़ देता हूं, अगर मैं इन सबको जोड़ देता हूं तो आपने कहा ये c इससे कटेगा, ये b इससे कटेगा, ये a कटेगा, तो ए बी सी तो बचा हमारे पास। तो आपने कहा ए बी सी की वैल्यू छः चार दस पंद्रह मिल गई। ये वाला पॉइंट तो क्लियर है ना। आपने सबको ऐड किया तो आपने कहा भाई सब कट रहे हैं आपस में, बस ए बी सी बच रहा है। अब आपने एक छोटी सी बात और बोली कि ए बी सी पंद्रह है, ऊपर वाले को देखता हूं कि A plus B minus C जो था वो चार था, ये मुझे गिवन था। अब मैंने क्या देखा कि अगर मैं इसमें से इसको घटा रहा हूं तो ये और ये पूरा कटा, c माइनस टू सी बराबर पंद्रह में से चार गया ग्यारह, तो c बराबर आ गया ग्यारह बटे दो। तो जैसे आपने c निकाला बस ऐसे ही आप ए बी और निकाल लेंगे। आया समझ कि ए बी सी पंद्रह आ गया था, A plus B minus C. Similarly A plus B plus C पंद्रह तो है ही, अब दूसरी जगह पे प्लेस करो कि B plus C minus A पांच, अब B plus C B plus C घटा, तो केवल ए ही तो बचा, तो ए को निकालने के लिए इसमें से इसको घटाएंगे, माइनस प्लस हो जाएगा। देखिए ए की वैल्यू आ गई पांच, अब ए पांच आ गया, सी आ गया, बी भी निकाल सकते हैं। क्या करेंगे, इसमें से इस वाले में से इसको घटा दो, तो पंद्रह में से छह गया नौ, nine by two. How is that shortcut ना भैया। अगर आपने पंद्रह में से चार घटाया तो ए भी कटा तो सी बचा, तो उसका आधा कर दिया ग्यारह बटे दो। फिर मैंने इस वाले को रिमूव किया, पंद्रह में से पांच गया दस, दस का आधा पांच, तो बी प्लस सी कटा ए बचा, सी प्लस ए कटेगा तो बी बचेगा, तो पंद्रह में से छह गया नौ बाई दो। तो अब आपसे क्या पूछा गया है, ये पूछा गया है तो वन अपॉन ए यानी one upon A one upon five, one upon B मतलब two by nine, one upon C मतलब two by eleven. How's that? जो आंसर निकाल रहे थे ना, आ जाओ, बोलिए भाई, बोलिए फटाफट से। अब इसका एलसीएम कितना हो जाएगा, देखो जितने लोग आंसर कर रहे थे गलत हो गए ना, इन सब का एलसीएम यानी पांच है तो ऊपर नौ इंटू ग्यारह, नौ है तो पांच, ग्यारह भी चलेगा और दो भी चलेगा, ये भी दो, नौ पंजे पैंतालीस। हाउस दैट? तो रेशियो हो जाएगा नाइन्टी नाइन, पांच दूनी दस, एक सौ दस। जिसने आंसर दिया उम्मीद करता हूं कि उसको, जो तीन सात चार कर रहे थे सारे गलत हैं, तो तीन सात चार वालों को जरूरत है सीखने की। अगर आप अपने आप को होशियार मानते हो तो ये सवाल फिर कैसे मिस हो गया? अगर ये सवाल एग्जाम में आ जाएगा तो फिर तो काम ही खत्म ना। बोलिए सर, बोलिए बोलिए फटाफट से। हम्म ठीक है, चलो थोड़ा सा और घुमाता हूं, रुक जाओ, ये लो थोड़ा सा और घुमाता हूं। नॉर्मल क्वेश्चन है यार, आपने रेशियो पढ़ा है नहीं पढ़ा तो सीखिए ना रेशियो को। A minus B, B minus C, C minus A, B C दे रखी है, फाइंड सी। चलो बनाओ भाई बनाओ, हो गया भाई। आओ ए माइनस बी, देखो आपने कहा एक है, बी माइनस सी पांच है, सी माइनस डी आपने कहा छह है। ध्यान से पढ़ो, मैं हमेशा कहता हूं क्वेश्चंस को पढ़ना है भाई और कुछ नहीं। सी माइनस डी ना हो गया, सी माइनस ए होना चाहिए यार, ये गलत है मेरे ख्याल से, सी माइनस ए होगा बेटा ये। एक बार ए करके देखते हैं, डी तो कोई रिलेशन ही नहीं हुआ ना, ए होगा ये, डी बाई मिस्टेक हो गया। अब इसको जोड़ दो तो आपने कहा सर बी से बी कटा, सी से सी कटा, ए से ए कट गया, लेकिन एक मिनट कुछ गड़बड़ आ रहा है क्या, हो नहीं रहा ना, एक मिनट रुको, कुछ गड़बड़ हो रही है, एक मिनट रुको, इस क्वेश्चन को होल्ड करो, शायद कुछ गड़बड़ लग रही है मुझे इस क्वेश्चन में। तो डी यहाँ पे कंफ्यूजिंग लग रहा है, है ना, सी एन डी हो रहा है, एक मिनट पूरा कैंसिल हो रहा है, चलो ठीक है इसको होल्ड करो, शायद कुछ गड़बड़ हो सकती है मे बी इसमें। चलिए आइए इस वाले सवाल पे आइए। हम्म ठीक है, चलो अब आता है हमारे पास डिवाइड करने का कॉन्सेप्ट, ठीक है। वेट करते हैं थोड़ा सा, आइए, कुछ गड़बड़ हो रहा है शायद, I don't know कहां पर मिस्टेक, चलो देख लूंगा मैं। आओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि बोल रहा है कि पच्चीस सौ पंद्रह रुपए को बांटना है एबीसी में such that A ratio B चार और पांच है, और बोल रहा है कि बी और सी बेसिकली नौ आठ है, और बोल रहा है कि सी और डी छह सात है। तो वही वापस बैलेंसिंग करनी है और डिफरेंस बिटवीन ए सी निकालना है। तो कैसे करेंगे, सिंपल सी बात है, पहले तो एबीसी को बैलेंस कर लो। एबीसी बैलेंस करना मतलब ज्यादा इजी है। देखो ये नौ और पांच, यानी यहाँ नौ से कर दो, यहाँ पांच से कर दो, तो चार चौको नौ से किया तो नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, नौ पंजे पैंतालीस और ये चालीस। सी और डी को करना है, ये छः है और ये सात है, ठीक है। तो आपने क्या कहा, छः सात है तो लाओ मल्टीप्लाई, यहां मल्टीप्लाई छः और सात में किससे हो जाएगा, चालीस और छः, एलसीएम ले लो इनका एक सौ बीस, तो यहां तीन से कर देता हूं, यहां बीस से कर दो, तो तीन से किया वन जीरो एट, एक सौ बीस, वन फोर्टी। सही है बॉस, हाउस दैट। अब आपसे क्या पूछ रहे हैं, पच्चीस सौ पंद्रह को बांटना है, तो कर लोगे कि करके दिखाऊं पूरा? तो पच्चीस सौ पंद्रह इस रेशियो में बांट देना है, सही है दोस्त, और जो आएगा ए और सी का वो निकाल देंगे आप। कमेंट फास्ट, जल्दी से बोलो सर। कुछ लोग बोल रहे हैं हिंदी में क्यों नहीं, चलो हिंदी में दे देता हूँ, हिंदी में दे देता हूँ कुछ, आ जाओ, ये लो, चलो ये टू गलती से, चलो हिंदी में आ जाओ कि सेवन एट डबल जीरो को बांटना है, two times of A, two times of A, three times of B, four times of C. ये कई बार एग्जाम्स में मैंने देखा है सवाल, कई बार कि two times of A, three times of B, four times. अब इसको हम क्या करेंगे, हमें एबीसी बनाना है, तो याद रखना हमेशा एबीसी बनाने के लिए हम इसको किसी के के इक्वल कर देते हैं। तो मैंने कहा अगर सपोज करो टू ए बराबर के है, तो ए बराबर कितना हो जाएगा, के बाई टू। इसलिए अगर मुझे रेशियो बनाना तो इनका रेसिप्रोकल कर दो, one upon two, one upon three, तो ये आ जाएंगे हमारे। एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन पे बताओ फटाफट से, ये समझ आया कि नहीं आया सर? एक बार पहले तो मुझे यही जानना है आप लोगों से कि two times of A, three times of B, four times of C, two times of A, three times of B. Solve करने के बाद हमने क्या पाया, हमने ये पाया कि दो तीन चार का एलसीएम बारह, तो टू से सिक्स, थ्री से फोर, फोर से थ्री। नाउ एबीसी का रेशियो मिल गया, सही है, हाउस दैट। अब आपसे क्या बोल रहा है, सेवन एट डबल जीरो को बांटना है, छह चार दस और तीन तेरह, तेरह बराबर कितना भाई, तीनों का सम इस वाले को बांट देना है सेवेंटी एट हंड्रेड। तो छह चार दस और तीन तेरह बराबर एक बराबर छह सौ। क्या पूछ रहा है वो, सबके शेयर पूछ रहा है, तो इसका हो जाएगा छत्तीस सौ, चौबीस सौ। बोलिए, how's that, done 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 done, perfect. ठीक है, एक और सवाल दूं ऐसा ही, थोड़ा सा अच्छा सवाल है, लीजिए मजा आएगा करने में। ये वाला कीजिए, अरुण अरुणा अरुणोदय एक पैसा है वाई, उसको बांटा जाता है इतने में, difference between amount received by Arun Aruna इतना, तो value of x by ten plus चौदह सौ पचास। जल्दी करो, लास्ट क्वेश्चन है, फिर कल करेंगे। हो गया? हाँ, अच्छा सवाल था, काफी मजा आएगा। देखिए हमने क्या कहा, अरुण, अरुणा और अरुणोदय, इसको बांटा जाता है इस रेशियो में। तो सबसे पहले रेशियो को बैलेंस किया जाएगा। तो आपने कहा इनका एलसीएम सेम क्या हो जाएगा, ट्वेल्व थ्री से फोर, फोर थ्री जा सिक्स टू जा, तो ये बेसिकली रेशियो आ गया। अब आपने क्या कहा, difference between amount received by Arun and Aruna, इन दोनों का डिफरेंस एक बराबर पंद्रह सौ। How's that?
यार एक बाई तीन, एक बाई चार, एक बाई छह, चार तीन दो, इन दोनों का डिफरेंस एक बराबर पंद्रह सौ, उसका मतलब ये हुआ चार तीन सात और दो नौ बराबर पंद्रह सौ इंटू नौ, तो ये आ गई हमारी y की value. Done, this is the value of y। तो सवाल ने क्या पूछा मेरे भाई, सॉरी y यहाँ पे x ना होके, तो y अपॉन टेन तेरह हजार पांच सौ चौदह सौ पचास, जीरो से जीरो, तेरह सौ पचास, चौदह सौ पचास। तो एग्जाम्स में कई बार सवाल बन जाता है तो आंसर हो जाएगा अट्ठाईस सौ। ठीक है, परफेक्ट। कुछ लोग पाँच सौ आंसर कर रहे हैं। चलो तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। अब कल मेरी क्लास होगी, पार्ट टू होगा ratio and proportion का। पहले आज की क्लास आपको कैसी लगी मुझे ये बताइए। सर रेशियो का बिल्कुल बेसिक पार्ट हमने आज सीखा, इसलिए मैंने इसको बेसिक नाम दिया था कि बेसिक पार्ट अब आपको ये समझ में आ गया कि रेशियो निकालना कैसे। अगर ये समझ में आ गया तो मेरा आज का मकसद पूरा हो गया। अब इस पर कुछ सवाल भी हैं जो मैं पीडीएफ पे घर के लिए दे दूंगा आपको, जैसे ये सवाल घर के लिए दे दूंगा होमवर्क के लिए, पीडीएफ आपको मिल जाएगी, तो पीडीएफ पे आपको इस सवाल को घर पे सॉल्व करना है, ठीक है। और ये सवाल हो गया, उसके बाद आपका ये वाला सवाल तो नॉर्मल है, ठीक है। चलो डन। तो उम्मीद करता हूं कि आज रेशियो का बिल्कुल बेसिक पार्ट समझ आया होगा और मुझे भी काफी अच्छा लगा बेसिक, बेसिक पार्ट पढ़ाने में, ठीक। अब साथियों आप।